वेल्कम टू माई चैनल लर्न मी देश्टडी चाहे आप SSE CGL की प्रिपरेशन कर रहे हूँ CPO की, CHSL की या MTS की यह जो टॉपिक है डाटा इंटर्पेटेशन इस पे मैं टोटल धाइसो कोशन कराने वाला हूँ और यह मेरे तरफ से YouTube पे पहली बार इनिसियाटीव है तो अलड़ी मैंने पार्ट वन में 1 से 9 कोशन अलड़ी मैं कम्प्रिट करा चुका हूँ इस वीडियो में मैं कराने वाला हूँ कोशन नमबर 10 to 20 और यह है डाटा इंटरपेटेशन का पार्ट टू तो जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट के हो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें और बिल आइकन को दबा दें ताकि उनको नोटिफिकेशन वीडियो का मिल जाया करें और आप ट्राइ कीजिए अगर मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ तो आपको भी क्या करना है कि अपने फ्रेंड सरकील में जहां पे वाटस अप भी आप यूज करते हैं वहाँ पे सेर जरूर कर देजिए ताकि बाकी अधर लोगों को भी डियाई की प्रोब्लम जो है वो नहीं आने पाए और ठीक है और आपको भी continuous वीडियो मिल पाए देखिए और जो लोग टेलिग्राम चैनल पे जोईन नहीं हो पाएं इस वीडियो के comments box में आपको link मिल जाएगा वहाँ से आप join कर सकते हैं 1 to 9 already मैंने part 1 में complete कराया था देखिए एक question दिया गया है direction 10 to 14 चार question का दिया गया है और यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है इसका मतलब क्या है कि एक bar chart दिया गया है जिसमें यहाँ पे percentage distribution बताया गया है percentage distribution का मतलब उनका अलग-अलग percentage mobile company के बारे में बताया गया है ठीक है लिखा गया the total production in 2007 2007 और 2008 दो year है तो 2007 में जो production दिया गया है वो कितना था 35 लाग था and 2008 in 2008 the production वाज 44 लाग और 2008 में production कितना है 44 लाग है ठीक है यह दिया गया यह percentage distribution दिया गया है अब आगे पढ़ते हैं कहा जारा है study the chart and answer the following question कहा जारा है इस chart को study कीजिए और उस पे जो question पूछे गया है उसका आप reply दीजिए यानि question को बनाए दिया गया है percentage of six different types of mobile manufactured by a company over two years कहा जारा कि दो साल में 2007 और 2008 दो साल हो गया दो साल में different different एक company का different different mobile manufacturing का जो percentage of six different mobile company a, b, c, d, e, f के बारे में यहाँ पे so किया गया है कि a जो है वो blank को represent करता है b इस तरह सको represent करता है c dot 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 को represent d vertical line को represent करता है e इस format में और f इसमें अब देखिए आते हम question पे question देखिए क्या दिया गया है अब question bilingual है कल देखिए कल कुछ लोग का blame आया था मैं आपको कुछ बत चीज़ें बताना चाहँगा कल कुछ लोगों ने comments किया था कि question क्या है question जो कल का वीडियो था question bilingual नहीं था हिंदी में भी दीजिए अगर आपने 30 minute की कल वीडियो थी न अगर आप 30 minute देखते न तो आप पहले चीज़ comment नहीं कर पाते तो again I request you to क्योंकि ये जो question सारे है bilingual है क्या नहीं लिखा गया verse 2007 में ये क्या है हिंदी ही तो है और कल भी आपने देखा हुआ question क्या था bilingual था तो ऐसे students पहले चीज़ आगेन बोलूँगा कि आप यहां से हटिए आप another channel पे जाईए वहां पे आप पढ़िए study कीजिए ठीक है मेरे को आपके जैसे students की need नहीं है क्योंकि आप आँख बंद करके वीडियो देखते हो ऐसा तो possible है नहीं और जब question हिंदी और English दोनों में है तो आप बोल रहे होगी हिंदी में तो वह चीज़ें तो बंद कीजिए दूसरा चीज़ एक और students से मेरे को problem है 30 minute की वीडियो है जैसे मैंने अभी वीडियो अपलोड किया आप ऐसे comments करने लग जाते हो very helpful video very nice video ये सब चीज़ों की मेरे को need नहीं है क्यों क्योंकि आपने पूरा 30 minute का 30 minute वीडियो देखा नहीं आपने कैसे judge कर लिया कि वीडियो अच्छी थी या नहीं थी या आपको उससे कुछ सीखने को मिला या नहीं तो ऐसे students को भी अगेन आपको बोलूँगा आप लाख channel ने YouTube पे आप कहीं और move कीजिए वहाँ पे जा करके आप ऐसे comments कीजिए आपको वहाँ के जो खुसी भी मिलेगी आपको भी feel करोगे अच्छा और जो लोग पढ़ा रहे होगे उनको भी feeling अच्छी होगी तो मेरे channel पे ये फालतू चीज़ें ना करें तो बेटर है अगर 30 minute की वीडियो है तो आप 30 minute at least वीडियो को देखें लर्निंग के point of view से अगर आओगे मेरे channel पे तो आपको बहुत कुछ मिलेगा अगर कुछ लोगों का comments बार-बार आता है ये topic करा दो वो topic करा दो आप मेरे channel के playlist में भीजिट करो DI series चल रही है इसके DI के छोड़ कर क्योंकि DI अभी मैं continue करना हूँ इसको छोड़ कर कोई ऐसा topic जो math का हो जो आपको playlist में नहीं मिलेगा होई नहीं सकता हर एक topics मैंने complete करा चुका हूँ लेकिन फिर भी आपको क्या है satisfaction नहीं है आप लोगों को आदत बीमारी लगी हो कितना भी कोई करा दे ना आपको हमेशा कम लेगा क्योंकि आप selection के लिए पढ़ते ही नहीं हो हर एक topic मैंने already complete करा चुका हूँ आप मेरे channel के playlist में भीजिट कीजिए आपको topic wise list मिल जाएगी और ऐसा नहीं है कि वहाँ पर मैंने यूहीं करा हूँ all arithmetic, 17 topic arithmetic के है without any formula without any formula मैंने all arithmetic topic करा है advance math भी मैंने बहुत अच्छे से complete करा हूँ number system, 17 वीडियो में इस तरह से अगर आप मेरे channel की playlist में भीजिट करोगे दिन आपको पता चल जाए तो आप मेरे channel के playlist में भीजिट कीजिए सारे arithmetic topic आपको covered मिलेंगे as well as advanced topic advance math में जो topic आते है number system, सारे चीज़ मैंने already complete करा चुका हूँ DI की भी series already मैं लेके आया हूँ तो again request है कि पढ़ने वाले students के लिए बहुत कुछ है मेरे channel पे ठीक है नहीं पढ़ने वाले के लिए तो भाई बातियां लगे लाग channel है YouTube पे आप other जगा move कीजिए other जगा आप खुस भी रहेंगे study भी कीजिएगा तो ऐसे students please I request YouTube कि आप another जगा पे move करके आप वहाँ पढ़ना इस्टार्ट कीजिए क्योंकि आपको selection से मतलब है doesn't matter कौन पढ़ा रहा है कौन नहीं पढ़ा रहा है आपको इससे matter नहीं होना चाहिए चले हम अपने main point पे आते हैं हमने main point क्या था कि जो chart दिया गया था उसमें दिया गया 2007 में production कितना था 35 लाग और 2008 में production कितना था 44 लाग 35 लाग क्योंकि इसका use करेंगे हम और 2008 में कितना था 44 लाग देखे आते हैं हम question पे question कहा गया कि total number of mobile model A, B and E manufactured in 2007 वाज कहा ज़र है model A, B and C तीनों का total mobile का production 2007 में कितना था A, B और E के बारे में लिए तो सबसे पहले हम A A किया है देखो, ये A का representation था blank 2007 में हम करें बात तो A कितना था यहां से यहां तक यहां से यहां तक कितना है देखो 30% आ गया, क्योंकि 0 से लेकर के 30 तक गया है, यानि 30% 30% लेकिन 2007 में production कितना था 35, तो 35 का 30% 35 into 30 by 100 plus B के बारे में आते हैं, देखो, B का A यह डाइग्राम है तो B का A, 2007 में यहां से यहां तक है यह वाला portion B है देखो, मैं जो color कर रहा हूँ 30 से लेकर के कहां तक है, देखो 40 और 50 के बीच में क्या होगा? 45 तो 30 से 45 यह वाला यहां से यहां तक कितना परसेंट हुआ? 15 यानि 35 और 2007 में production कितना था? 35 लाग 35 लाग का 15 परसेंट 35 by 100 प्लस अब हम आते हैं, E के बारे में दिया गया देखो, E यह है 2007 में E वाला यह वाला situation था तो देखो, E कितना है? 80 और 70 के बीच क्या है? 75 75 से लेकर के यह कहां तक है? 90 तक है तो कितना हो गया 75 से 90 जाने के लिए कितना परसेंट हुआ? 15 परसेंट यानि 15 परसेंट किसका? 35 लाग का क्योंकि 2007 में production हमेशा कितना था? 35 लाग 15 by 100 अब देखो, यहां पे मैं आपको कुछ चीज़ें देखें, कैलकुलेशन किस तरह से हम करेंगे 35 by 100 कॉमन कर लें, तीनों में तो यह कितना हो गया? सिर्फ इधर बचा 30 इधर क्या बचा? सिर्फ 15 और इधर क्या बचा? 15 बस इसको मैं multiply करूँ 30 by 100 इंटो 30 और 30, 60 हो गया 1,0 से 1,0 कैंसे अगर मैं इसको multiply भी करूँ तो 35 इंटो कितना हो जाएगा? 5,36,88,21 अपॉंट 10 यह कितना आगया? 21 यानि 21 और लाख था ये तो 00 something होगा यानि हमारा पहला होना चाहिए 21 से starting 21 से starting कौन सा है? तो option number C is the right answer क्यों यह 0,50 दिया गया? क्योंकि आपको पता है क्योंकि यहाँ पे 35 लाख लिखा हुआता है तो हमें लाख के लिए क्या 00 बैठाना होगा? ठीक है? तो हमें 00 बैठाने क्या जोगता है? हमें main focus करना है इस पे क्योंकि हमें exam में जितना कम calculation करें और exam में थोड़े न हर जगा 35 लाख पे 000 लिखोगे उस तरह से नहीं आपका 21 देखो किसमें match कर रहा है starting 21 से होना चाहिए चलिए next question पे move करते है question number 11 question number 11 क्या दिया गया है? वो ध्यान से दिखिएगा for which model was the percentage variation in production from 2007 to 2008 the maximum? कहा ज़रा है निम्न में से किस नमूनों का वर्ष 2007 से 2008 तक का उत्पादन परतीसत का अंतर अधिक्तम है अब देखे नियान से यहाँ पे समझे बात को 2007 है और यह 2008 है अब यहाँ पे समझने वाला बात है अब यहाँ पे 4 option दिये गए हैं तो हम सारे के लिका लें पहले मॉबाईल ए के बारे में लिका लें 2007 में ए का position कहाँ था? और पहुँच गया 2008 में पहुच कहां गया देखो 2008 में पहुच गया 40 ठीक है 40 30 से 30 से था 40 पे पहुच गया यह 30 था पहुच गया 40 पे 2007 में 30 था और 2008 में कहां पहुँच गया 40 पे तो आपको पता चल गया मैं erase करके समझाओ एक मिनट 2007 में 30 था और 2008 में कहां पहुँच गया 2008 में 40 पे पहुँच गया तो कितना increase हुआ mobile A के बारे में बात किया model A के बारे में 30 से 40 10 increase हुआ मैं इस तरह से भी लिख सकता था किस तरह से 40 minus 30 किस से increase हो रहा है initial 30 से into 100 तो क्या हो गया 10 upon 30 into 100 यानि cancel यानि कितना 1 by 3 का मतलब क्या होता है परसेंटेज में 33 से ही इतना परसेंट तो ये A के बारे में आए उसी तरह से B लिका ले B लिकालते हैं देखिए देहान से यहाँ पर B के बारे में B यहाँ से यहाँ B 30 से लेकर के 45 तक है B पहले 15 था B 15 था initial 2007 15 था और B देखो यहाँ से B यहाँ से 40 था 40 से पहुँच गया कहा तक 60 पर यानि B 15 था 20 हो गया कितना increase हुआ 20 minus 15 upon यानि अगर मैं बात करूँ इसका तो 5 by 15 into 100 5 by 15 का मतलब क्या 1 by 3 into 100 यानि यह भी कितना हो गया 33 सही इतना तरस यानि A जो है 2007 से 2008 में आने में इतना increase हुआ B इतना increase हुआ C के बारे में बात करें देखिए C के बारे में आते हैं हम erase कर देता हूँ C जो है कौन सा है C का ये है C पहले कहां से था 45 से लेकर के C 65 था पहले कितना था C 20 unit अब C के बारे में यहां से दिखते हैं यहां पे C 60 है देखो यह 60 position है और यहां पे C कितना हो गया 75 तो 60 से 75 कितना हो गया 15 यानि C घटा है C क्या होगा, घट गया न, 20 से 15, तो क्या होगा, 15 माइनस 20, अपन किस से 20, इंटु 100, जो भी आएगा, ये क्या होगा, निगेटिव आएगा, क्यों, क्योंकि production पहले 20 था, C का, और 20 परसेंट था, अब कितना होगा, 15 परसेंट, तो घट गया न, यानि घटा, तो ये कम हो जा 2007 में D, देखिए, ये D बला लाइन है, 2007 में D 65 से कहां तक पहुचा है, 80, यानि 65 से, 80 यानि कितना, 15 था, D 15 था, यहां पे D कहां पे है, देखो, यहां पे D 80 से लेकरके, 85 तक गया है, यानि यहां भी 15 है, तो क्या, कोई increment हुआ यहां से, यहां, 15 माइनस 15, 15 माइनस 15, और इ 0% increment के आसपास आ जाएगा, अब E की बात कर लेते हैं, एक E भी है, E की बात करें, तो देखो, E पहले कहां तक था, यहां से, यहां तक, E 85, यहां पे, सोरी, E क्या है, 85, सोरी, यहां पे मैंने कहीं गलत कर दिया हो, था, तो देख लीजिएगा, एक मिनट, मैं यहां से, चेक कर लेता हूँ, इसके बारे में, एक मिनट, मैं color change कर लूँ, इरेजर पहले ले लूँ, C तो हमारा थिक था, D के बारे में हमें चेक करना था, D में देखे क्या confusion, D में देख लेता हूँ, D यहां से, यहां तक था, पहले, तो यह कि एतना है, 65, और यह कितना है, 75, 10 ही है, न, D 10 है, और D यहां पे देखे, D यहां पे 75 है, और D यहां पे कितना गया 85 यहां भी 10 ही है 10 तो क्या होगा 10 minus 10 upon initial था 10 into 100 तो भी क्या आएगा 0% क्या आसपस क्योंकि 0 by 10 आ जाएगा increment नहीं हुआ था E के बारे में बात करते हैं देखें E के बारे में बात करते हैं यह थोड़ा सा आपको सीज़ थोड़ा सा था बस समझना था मैं आपको समझाने में टाइम लगा रहा हूं अदरवाइस question E देखें E यहां पे है E का डाइग्राम यह है यहां से यहां बढ़ा E कितना 75 से गया कहां तक 90 तक यानि 75 से 90 गया 15 और E यहां यहां पे है देखो E यहां पे कितना है 85 85 से कहां गया 95 यानि 10 15 से 10 हो रहा यानि यह भी घट रहा यह भी क्या होगा देखो negative करेगा चुकि negative होगा 15 था 10 पहुंच गया यह negative percentage होगा अब बात किया जरा है देखो B प्लस C add करूँगा तो सिर्फ कितना रहेगा इसमें कुछ negative कम करूँगा तो less than 33 point इतना percent हो जाएगा इससे कम होगा minus होगा तो दूसरा C plus D की बात करें तो C और D ये तो देखो negative A भी चला जाएगा क्योंकि negative plus something D plus E D plus E अगर मैं बात करूँ तो ये भी something negative होगा लेकिन A plus B की बात किया जाए तो देखो A 33 percent है और इसका इतना दोनों को जोड़ेंगे तो क्या होगा 33, 33, 66 percent से एभब होगा यानि कौन सबसे ज़्यादा max है उत्पादन अंतर किसका ज़्यादा है सबसे ज़्यादा इनका इन दोनों के बीच का difference दिया गया ना देखो ध्यान से कहा गया है कि जो for which model was the production variation in 2000 maximum किसका maximum है production variation दोनों के मिला करके देखें तो 33, 33 इन दोनों का सबसे ज़्यादा maximum variation क्योंकि बाकि सारे देखो क्या आ रहा है तो सबसे ज़्यादा maximum variation किसका है इन दोनों का मिला मैं इस तरह से बात करूँ 2007 से 2008 में अधिक्तम अंतर वाला अधिक्तम अंतर किसका है तो option क्या हो जाएगा D हो जाएगा तो बस question का समझने का point था चलिए next question पे move करते हैं question number 12 देखी क्या कहा गया है What was the difference in the number of B type mobile produced in 2007 to 2008 कहा ज़र है B type mobile, B परकार के नमूनों के उत्पादन की संख्या वर्स 2007 और 2008 में कितना अंतर हो देखे दियान से अब यहाँ पे समझने वाला बात है हमें B की बात किया जा रहा है यह B है, B यह 2007 में यह वाला था 30 से लेकर के 45 तक कितना हो गया 30 से 45 B इनिसियल में 2007 में 15 परसेंट था और B जो है 2008 की बात करें तो 2008 में 40 से लेकर के कहा तक पहुंचा है 60 यानि कितना है 20 तो जो B है वो 2008 में कितना है 20 इन दोनों के बीच का अंतर अंतर कैसे लिका लोगे वो भी परसेंटेज में लिका लना है तो देखो 20 इसी तरह से हम करें ठीक है चलिए इस तरह से कर लें चलिए अब यहाँ पर समझनी वाली बात है हम इसको इस तरह से कर लेते हैं क्योंकि प्रडक्शन 2007 में 35 लाग था ये भी तो दिया गया है और 2008 में ये कितना था 44 लाग था तो यह बी कितना है 15% है तो बी 2007 में कितना था 35 लाग उसका तो 2007 में production था उसका कितना 15% और ये कितना दिया गया है 44 का कितना क्योंकि 2007 में production इतना 2008 में इतना अब हम इस पे आते हैं आगे बढ़ते हैं calculate कर ही ले तो calculate मत करो आगे बढ़ जाओ तो इसको 35 में 15 का multiply करेंगे 35 में 35 में पहले 10 का multiply करो तो कितना होगे 300 और 35 में 15 का multiply करोगे तो यह आपका आ जाएगा 525 आ गया और इसको multiply करूगा तो कितना होगे 880 upon 100 और यह कितना होगे 525 upon 100 इन दोनों को मैंने क्या कर लिया calculate कर लिया, अब calculate करने के बाद हमसे पूछा क्या गया, दोनों के बीच का difference, तो मैं कर लूँ तो 880 upon 100 minus 525 upon 100, इन दोनों का difference कितना हो जाएगा, अगर 100 LCM हो जाए, तो ये कितना हो जाएगा, 880 minus 525 यानि कितना हो गया, 355 अब 355 ये लाक सम्थिंग होगा, क्योंकि 35 लाक था, 44 लाक था यानि सम्थिंग 00 होगा तो ये भी क्या हो जाएगा, कड जाएगा, यानि हमारे स्टार्टिंग कहां से होगा, 355 से 355 पौन सा एंसर आ रहा है option number A, इस दरा है हमें बाकी calculate करने की जरूरत नहीं ठीक है, चलिए next question पर आते हैं, question number 13 देखे, question number 13 क्या कहा गया है समझने वाला बात है question number 13 कहा जाएगा, कि if the percentage production of A type mobile in 2008 as same as that in 2007 then the number of A type mobile produced in 2008 would have been कहा जाएगा, कि A परकार के नमूने का वर्स 2008 तथा 2007 में उत्पादन परतिसस समान हो तो वर्स 2008 में A परकार के नमूनों का कुल उत्पादन कितना था देखो, A कौन सा है, ये वाला है 2007 में कहां तक ता था ये 30% था 2008 में कितना था, ये 40% पे गया है, यहीं गया है लो मैं लिख देता हूँ, 2007 में इसका प्रोडक्षन था 30 2008 में कहां गया है 40, अब कुश्चन में कहा जा रहा है कुश्चन में कहा जा है कि प्रोडक्षन A mobile टाईप का 2008 और 2007 में क्या करदे, सेम यानि कि जितना 2007 में था, क्योंकि हमें पूछा गया 2008 के बारे में 2008 के बारे में दे, 2007 के बराबर, तो लो हमने कर दिया, 2008 में कितना, 44 लाग, 44 का कितना, 30% है, तो 30 by 100, एक जिरो से, एक जिरो कैंसिल, मल्टिप्लाई करें, तो चारतियां बारा, चारतियां बारा, एक तेरा, डिभाइड़ बाइटें, अब यह क्या था, 44 लाग था, तो something 00 होगा, यह कैंसि नहीं है, तो यह, आपको था, एक और, last question दिया गया है, वो भी question अच्छा है, question number 14, देखे, question number 14 क्या दिया गया है, if 85% of the D-type mobile produced in each year were sold by the company, how many D-type mobile remain unsold, कहा गया है, यदि प्रति वर्ष उत्पादित होने वाले D-प्रकार के नमूनों की संख्या का 85% बेच दिया गया है, तो बताएं, D-प्रकार के mobile जो नहीं बेचे गया है, उनकी कुल संख्या कितनी हो, देखे, simple question है, 2007 और 2008 की बात के दोनों वर्ष की बात करें, तो 2007 में D-type कौन सा है, यह बला है, यहां पे देखो, D-type, यहां से यहां तक है, 65 है, यहां पे क्या है, 65, यहां पे क्या है, 75, यानि पहले कितना था, 10, यह 10% है न, 65 से 75, 10%, 10% किसका, 2007 में 35 लाग था, 35 लाग का 10%, आगे बढ़ करें, 2008 में यह D है, तो पहले कितना है, 75, से कहां पहुचा है, 85, 10 ही है यह भी, तो D में 44, जो 2008 था, उसमें production कितना था, 44 लाग, उसका भी क्या लिकालना पड़ेगा, हमें 10% ही लिकालना पड़ेगा, 10%, और यह तो था, इसका 85% क्या कर दिया गया, sold यानि बेच दिया गया तो जो नहीं बेचा गया, उसके बारे में बताना है, तो 85% बेच दिया गया, तो बचा कितना, 15%, नहीं बेचा गया, तो हमें यह लिकालना था, 15%, और इसको solve कर लेते हैं, solve करें, तो किस तरह से करेंगे, कि 300 upon 100, प्लस 440 upon 100, इसका multiply करना है, 15 upon 100, चलो, इसका LCM ले लूँ, इसके अंदर तो यह कितना हो जाएगा, इन दोनों को add करूं directly, LCM लेके, तो 0, 5, 4, 9, 7, 4, 11, 5, 4, 9, 4, 3, 7, 4, 3, 740 into 15 by 100, एक 0 से 1, 0 काटो, अब देखो 74 में 15 का multiply करना है, तो सबसे better क्या है, पहले 74 को 10 से multiply कर, 10 प्लस 5 करके, तो 740 हो गया, 740 प्लस, 7, 5 के 20, 7, 4, 28, 29, 30, यानि कितना हो गया total, मैं बाद, 740 हो गया, यहां तक पता चल गया, 740, चलो, अगर कहीं पे, एक मिनट, सोरी, यहां पे 0, 4, 7, 3, 10, 10, 1040 सम्थिंग, देखो, मैं यहां पे calculation कहीं पे error कर रहा हूं, एक मिनट मेरे को कर लेने दिएगा, देखे, मैं यहां से कर रहा हूं, इन दोनों को मैंने add किया, इन दोनों को add किया, तो कितना हो गया, 0, 549, 549 होगा, यहां पे, ठीक है, यहां पे mistake था, तो अब मैं क्या कर रहा हूं, यह 0 से 1, 0 कैंसिल कर लिए, यहीं पे multiply कर देता हूं, 79 का 15 multiply करना है, तो 10 प्लस 5 कर दो, तो 790, अब देखिए, कुछ लोगों को यह समझ में आ रहा होगा न, कि मैं चाहता तो directly लिख सकता था, इतना आएगा, calculate करने के बाद, लेकिन मैं आपको इसलिए calculation करा रहा हूं, कि आपको एक्जाम में calculation करना है, और एक्जाम में calculation डियाई का करना ही पड़ेगा, डियाई दो ही चीज़ पे based है, डियाई is all about arithmetic as well as calculating, क्योंकि डियाई में क्या है calculation और जो है, और आपका जो arithmetic person है, उन दोनों का mixing है, तो अब मैं बात करूं, 790 प्लस, 945, 735, 36, 37, 38, 49, तो ये कितना हो गया, 5 और 99, 18, 17, 10, 11, यानि ये आगया, 1185, अपन, नीचे कितना आगया, 1000, अब देखो ये सारे लाख में थे न, 35 लाख और ये, तो something 00 होगा, तो ये सारे कट जाएंगे, बचेगा कितना, 11, something इतना बचेगा, यान 1185 से, तो यो किस में मैच कर रहा है, C is the right answer of this question, तो ये जो टायर 2 का 2012 का पेपर था, ये कैलकुलेटी पार्ट था, अगर आप कैलकुलेशन थोड़ा सा करना ही पड़ेगा, और ऐसे कैलकुलेटी पार्ट था, अदर्वाइज ऐसा नहीं है, कुछ कैलकुलेटी भी हो सकते ह अब देखिए बाकी other question पे करते हैं, देखिए question number 15 to 17 दिया गया है, ये CGL 2013 में पूछा गया है, question दिया गया है, in the following question, study two pie chart, दो pie chart दिया गया था, एक ये, और ये pie chart और उसका answer देना था, अप्रेल मन्थ, ये जो pie chart है, अप्रेल मन्थ का है, जिसकी salary 24,000 दी गई है, और ये मैं मन्थ का pie chart है, जिसकी 25,000 दी गई है, A represent कर रहा है, education को, C represent कर रहा है, grocery को, D represent कर रहा है, electricity and phone bill को, E miscellaneous को, और B saving को, देखिए अब question हमारे पास आएगा, उसके coding हम question के coding करेंगे, question number 15 क्या कहा जा रहा है, what is the percentage increase in education in May month than April month, तो education की बात किया जा रहा है, April month और मैं मन्थ की, education की score ही present कर रहा है, A को, April month की बात करें, April month में education की बात करें, तो April month A वाला 47% है, तो उसका कितना salary है, 24,000 का 47%, 47 by 100, 2,0 से 2,0 cancel किया, अगर इनको multiply करने लग जाओ, तो multiply करूँगा तो कितना होगा, 11 to 8,0, ये April month का education का आ गया, मई मन्थ के education की कैसे करें, A किसको represent कर रहा है, education, education A कितना है, 50%, किसका, 25,000 का, तो 25,000 का 50%, 50 by 100, 2,0 से 2,0, 25,5 से 1,25, 2,0, 12,500, यानि अब मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ, April में हमारा आ गया है, कितना आया था है, 11, आया था, 11,2,80, ये क्या, April मन्थ का, मई मन्थ में education का कितना आया था, क्योंकि हमें education से मतलब था, वो था 12,500, अब कहा जा रहा है, देखे, question में क्या का जा रहा, what is the percentage increase, कितना increase हुआ, यहाँ से यहाँ, तो घटा दें, 12,500, minus, 11,2,80, किस से increase हुआ, initial value से, क्योंकि देखो, ये actual में क्या है, ये percentage का question है, ये, बस, pi chart दिया गया, di, लेकिन question क्या है, percentage का, तो 11,2,80, into, percentage में करने के लिए क्या करें, 100 से multiple, बस अब calculate कर लें, यहाँ पे, तो calculate करें, तो 0, 2, ये बचा, 4, 4 में से दो गया, 2, और ये कितना बचा, 2 में से एक गया, 1,12,80, into, 100, अब देखे, 1,0 से 1,0, cancel हो गया, अब हमारे पस क्या देगे, 1,122 upon, 1,122 ही है, 1,128 है, चलो, 1,128 है, ठीक है, 1,122 हो गया, और ये 1,128 है, यहाँ पे कहीं पे देख लेते हैं, कहीं पे गलती तो नहीं हुए है न, 0 से 0, 2, ये बचा, 4 में से 2 गया, 2, 2 में से 1 गया, 1,12, 500 में से मैंने 11, 280 घटाया, 0, 2, 4 में से 2 गया, 2, 1220 होगा, सोरी, ये मैंने mistake किया हूँ, यहाँ पे, 1220 होगा, ठीक है, इसको मैं इस तरह से कर देता हूँ, एक मिनट, देखे, यहाँ पे होगा 1220, 1220 ये हुआ, तो मैं इसको cancel कर दिया, देखो, cancel कर दिया, तो आपके पास क्या बचा, 122, 00, upon, क्या, 1228, अब देखे रियांसे, मैं इसको, अब ये हाया, अब हमें answer तक पहुँचना है, हमें, डियाई में कभी भी solve पूरा नहीं करना है, देखे, approximate कैसे लेंगे, 1220, upon, 1128, इंटू 10 लिख दूँ, अब खुछ सोचो, यहाँ पे देखो, ये 1220 है, और ये 1128 है, अगर ये भी 1220 होता, तो कितना हो जाता है, 10%, अगर ये 1 हो जाता, ऊगर ये पूरा का पूरा 1 हो जाता, तो 10% के equal होता है, लेकिन नीचे का छोटा है, तो नीचे का छोटा यहाँने 10% से ज़्यादा होगा, हैने 10.something होगा, 10.something इसमें नहीं है, ये 10 से बहुत ज़्यादा बढ़ा हो गया, ये क्या है, 10.8 something, अगर calculate करन है तो आपका आएगा 10.82 परसेंट तेकिन एक जाम में आपको यहीं approximation value लेके चलनी पड़ेगी ताकि आप question को कर सोगे आपके पास calculator वगरा तो है नहीं तो आपको approximation value पे ही काम करना पड़ेगा चली next question पे move करते हैं question number 16 देखी दिया क्या गया है the ratio of amount of spent for saving in April month salary and miscellaneous in May month salary कहा ज़रा कि April month अब देखें यहाँ पे समझने वाला चाइट में April month की saving की बात की जा रही है और मई month की miscellaneous की बात की जा रही है उनका ratio तो April month में saving saving किसके औरी पर जेंट कर रहा है बी को बी कहां पे यहां पे है तो किसका बी कहां पे है यहां पे है 24,000 का saving कहा जा रहा है ना spent for saving ठीक है तो 24,000 का बी कितना है 18% 18 by 100 यह रहा और मई month का miscellaneous miscellaneous कहा है miscellaneous किसको represent कर रहा है E को मई month का E इसका 25,000 मई month की monthly salary कितनी 25,000 उसका क्या लिकालना है 2% और इनका ratio लिकालना है ratio का मतलब इस तरह से अब देखे अब कैसे कहोगा 100 से 100 cancel 3,0 से 3,0 cancel इधर कितना हो गया 24 into 18 और इधर कितना हो गया 25 into 2 2 से काटू तो 9 यह कितना हो गया 24 into 9 9 4 के 36 9 दूनी 18 18 3 21 और इधर कितना बचा 25 यानि आ गया 216 is to 25 यानि इसका answer क्या आ गया 216 is to 25 तो answer कौन सा match कर गया A is the right answer चलिए next question पर move करते है question number 17 देखे question number 17 क्या कहा गया from the salary of may the amount spent on the grocery and electricity मैं मन्त में मैं मन्त में grocery और electricity का amount क्या होगा मैं मन्त की बात किया रहा है मैं मन्त में किसकी grocery and electricity मैं मन्त वाला diagram यह है grocery ग्रोसरी कौन सा है C की condition है C कितना है यहाँ पे 14% मैं मन्त में 25,000 तो 25,000 का 14% यह grocery वाला हम लिकाल रहे हैं तो 2,0 से 2,0 cancel तो 25 into देखो 25 into 14 multiply करना है तो 10 प्लस 4 लिखो इसको 25 दाहां में 2,500, 25,500, 3,500 यानि 350 और 1,0 यानि यह हो गया 3500 आ गया grocery का दूसरा किसका पूछा गया था? electricity का, electricity को किसको रिपरजेंट कर रहे है? D को, D कहां है यहाँ पे 9% तो 25,000 मैं मन्त का salary 25,000 उसका 9% तो 9 by 100, 2,0 से 2,0 पचीस दाहां में 200 होता है 200 में से 25 कम कर लो, यानि 200, 25 और 1,0 यानि हमारा grocery का 3500 और electricity का 250 ग्रोशरी का 3500 और electricity का 2250 यानि option क्या हो गया? C is the right answer of this question तो ये था, आपके question पूछा गया था कि हाँ पे CGL 2013 में Pre-K paper में, चली अब एक question LDC का ले रहे हैं, क्योंकि मैंने बोला था कि इसमें सारा मैं complete कराने वोला, SSC, CGL, CPO, CHSL, MTS सारे चीज़ complete कराने वोला, तो देखिए दियांस कहा गया कि 2011 का एक चार्ट दिया गया है जिसमें आपको variation different different types की public की company की दी गई है जो book को publish करने के लिए काम में आती है तो आप से question पूछा गया है, देखिए question क्या गया चीज़े पूछा गया है परसेंट अधिक है, यदि अंकित कीमत 180 है तो एक प्रती copy के लिए कागज का मुल बताएं अब देखिए ये question actual में DI का नहीं है, ये question है actual में profit and loss profit and loss का mix करके DI के साथ कुछ combination दिया गया अब यहाँ पर समझने वाली बात है, पहले दिया गया 20% जो mark price है, 20% जादा है किसे, cost price से, देखो ध्यान से, अब खुद सोचो यहाँ पर, 20% का मतलब होता है क्या, 1 by 5 अब जब तक आप मेरे 70 days course को नहीं देखोगे, तब तक आपको दिक्कत आएगी, ये क्या है, cost price, एक increase हुआ, यानि CP 5 unit है, तो mark price कितना है, एक unit है, क्योंकि, sorry, एक जादा है, यानि 6 unit है, अब mark price की value दी गई है, mark price कितना दिया गया, 180, तो कितना गुना हो गया, 30 गुना, तो इधर भी 30 गुना कर लूँ, तो ये कितना हो जाएगा, 1500, हमारे पास पता चल गया कि जो cost लगेगा, वो कितना है, 1500 रुपए, अब आगे बढ़ते हैं, question का आज़र है, the cost of paper, फोर ये single copy, paper cost, अब देखो, cost तो है 1500, लेकिन paper cost चार्ट में देखो कितना दिया गया, 15%, त answer कौन सा हो जाए, c is the right answer of this question, तो इस तरह से हमें question करना था, क्योंकि cost of paper, paper का cost कितना था, 15%, cost है 1500, 1500 का 15%, तो यहाँ पे दो चीजें, combine करके examiner पूछा था, percentage topic का यूज कर लिया, profit and loss का यूज कर लिया, उसको किसमें convert कर लिया, दी आई, तो दी आई is all about arithmetic, and your check the calculation, बलब कि आपकी जो, calculated part है, कि किस तरह से आपको calculation करना है, यहाँ पे यह भी important होता है, second आपको, कि arithmetic topic का knowledge है की नहीं, ठीक है, चली, next question पे आते है, question number 19, तेकि 19 में question क्या कहा गया है, royalty of a book is less than the printing cost, कहा जा रहा है, royalty of a book is less than the printing cost, royalty कहा है, 15% है, और paper cost, printing cost कितना है, 20%, यानि एक है 15%, और दूसरा है 20%, इनका कहा जा रहा है, कितना percent less, यह देखो percentage का question है, हम कहाते हैं, कि a, b से कितना percent कम है, लिकाना, तो देखो, यहाँ पे royalty है, और यहाँ पे क्या है, printing cost, royalty यह था, printing था, अब कहा जा रहा है, royalty जो है, printing से कितना less है, और वो भी percentage में, तो कितना कम है यहाँ पे, royalty, printing से 5 कम है, किस से, compare जिस से किया जाएगा, printing से वो नीचे, percentage में करने के लिए 100 से multiply, तो 25 यह 100, यानि कितना percent कम है, 25%, तो answer क्या हो जाएगा, option a is the right answer, ठीक है, तो आपको ऐसे ही question करना था, तो इस तरह से हमने क्या किया, 10 to 19 question हमने लिए इसमें, और आपको मैंने complete कराया, इसमें हमने क्या किया, CGL Mains के paper के question देखे, CGL Pre के question पेपर देखे, और LDC, यानि CHSL के भी question देखे, तो मैंने पहले भी बोला था, कि आपको, चाहे CGL की preparation कर रहे तो वीडियो अच्छी लगी, तो वीडियो को जरूर लाइक कर दिया किजिएगा, after watching, जैसे 30 मिनट की वीडियो है, तो 30 मिनट देखने के बाद आप decide करो, वीडियो अच्छी है या नही है, और अपने friends के पास जितना जादा से जादा हो सकी, आप share कर सकते हैं, और जो लो झाल, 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 झाल